हेलो स्टूडेंट, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करते हैं आप सब बहुत ही ज़्यादा अच्छे होंगे। सो, बच्चों, आयुष के काउंसलिंग के हम फिर से आपके लिए एक video लेके आए हैं because आप सबकी क्वेरी ayush counselling से रिलेटेड काफ़ी कुछ आ रही है। सो, एक एक करके आपकी सारी क्वेरीज को हम पूरा करते चलेंगे। सो, बच्चों, आज का हमारा कंटेंट ये है कि आपको ये बताना चाहेंगे कि कौन-कौन से कोटे के लिए आप अप्लाई कर सकते हैं, means all India, state quota, ठीक है। सो आयुष के काउंसलिंग के ऊपर बेसिकली ये video है, तो इसको एंड तक आप जरूर देखिएगा, आपको काफ़ी कुछ इससे सीखने को मिलेगा, समझने को मिलेगा, ठीक है। सो बच्चों स्टार्ट करते हैं। इससे पहले आप हमारे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कर दीजिए। अगर आप नए हैं इस चैनल पे तो डेफिनेटली सबसे पहले आप उसको क्या करना है, लाइक शेयर सब्सक्राइब करिए, ठीक है। जहाँ पे साथ ही साथ आप बेल आइकन को प्रेस कीजिए, उसकी वजह से आपको लगातार हर एक न्यू अपडेट्स के नोटिफिकेशन मिलते चलेंगे, ठीक है। सो बच्चों हम स्टार्ट करते हैं आज का अपना सेशन जो कि है किस पे, ayush counselling के ऊपर। सो, अगर हम बात करते हैं आयुष कोर्सेज के लिए, तो जो आयुष के काउंसलिंग आप कराते हो या आयुष के कोर्सेज की अगर हम बात करें तो इसमें कौन-कौन से कोर्सेज आते हैं। ऑल्दो इस पे हमने पहले भी video बनाया है, लेकिन एक स्टार्टिंग के तौर पे आपको ये बताना चाहेंगे कि कौन-कौन से इसमें कोर्सेज आते हैं। सो, जैसा कि आपको पता है कि आयुष के कोर्सेज में क्या आता है, आपका BAMS आता है, ठीक है, आपका BHMS आता है, होम्योपैथिक आता है, आपका यूनानी आता है और आपका एक सिद्धा आता है, ठीक है। ये कोर्सेज इसके अंदर आते हैं, मीन्स आयुष के काउंसलिंग के अंदर ये कोर्सेज आते हैं। दूसरी अगर हम बात करते हैं, मतलब इन जो कोर्सेज हमने बताया, अगर इनमें आपको एडमिशन लेना है तो आपको आयुष के काउंसलिंग में बैठना पड़ेगा, ठीक है। अब आती है दो तरीके की काउंसलिंग होती है, ठीक, जैसे कि एमसीसी में भी आपने देखा था, यहाँ पे भी दो तरीके की काउंसलिंग होती है। एक होती है आपके ऑल इंडिया कोटे की काउंसलिंग और एक होती है आपकी स्टेट की काउंसलिंग, ठीक है। So first is a all India quota counselling and the second one is a state quota counselling. All India quota की जो काउंसलिंग होती है बच्चों, इसका जो कंडक्टिंग बोर्ड होता है, मीन्स इस काउंसलिंग का जो कंडक्टिंग बोर्ड होता है वो होता है आपका AACCC। मीन्स इस कंडक्टिंग बोर्ड के जरिए ही हम यहाँ पे काउंसलिंग करा पाते हैं, ठीक है। सो, यहाँ पे क्या है, जैसा कि नाम से आपको समझ में आ रहा है, कौन अप्लाई कर सकता है, ऑल इंडिया के candidates can apply over here, यहाँ पे कर सकते हैं, क्लियर। इसी तरीके से अगर हम State Quota counselling की आपसे बात करें तो जैसा कि आप नाम से चीजें समझ पा रहे हैं, State Quota की यहाँ पे पर्टिकुलर स्टेट कंडक्ट कराता है, अपनी काउंसलिंग को कंडक्ट कराता है। यहाँ पे ऑल इंडिया की बात नहीं है, यहाँ पे पर्टिकुलर स्टेट्स अपनी काउंसलिंग को क्या कराते हैं, कंडक्ट कराते हैं, ठीक है। क्यों कंडक्ट कराते हैं, ऑफ कोर्स अपने कॉलेजेस में एडमिशन के लिए वो कंडक्ट कराते हैं, क्लियर। सो, देखिए होता क्या है कि जब आप कोई भी काउंसलिंग में बैठते हैं उससे पहले आपको बहुत ढेर सारे डाउट्स होते हैं उस पर्टिकुलर काउंसलिंग के रिगार्डेड।
तो बच्चों हमारी कोशिश सिर्फ आपके लिए यही है कि जब आपके काउंसलिंग के सेशन जैसे भी स्टार्ट भी हो चुके हैं तो आप इन सारी चीज़ों से अवेयर रहिए कि क्या तरीके की काउंसलिंग, कौन सी काउंसलिंग होती है, क्या होता है, इसकी डिटेल आपको पता होनी चाहिए, ठीक है। सो अगर हम बात करते हैं ऑल इंडिया कोटे काउंसलिंग की बात करते हैं तो इसको कंडक्ट कराने वाला, जैसे कि हमने बता दिया AACCC for the all India candidates होते हैं and state counselling particular state के लिए होती है, ठीक है। नेक्स्ट अगर हम बात करते हैं बच्चों, ये एक बहुत ही इंपॉर्टेंट आपके लिए एक चीज़ें लेके आए हैं, जहां पे AACCC UG counselling की अगर हम बात करें तो देखिए इनमें क्या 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 चीज़ें इनके अंदर बताई गई हैं। सो, यहाँ पे बताई गई कि 15% ऑल इंडिया कोटे की जो सीट्स होती हैं, है ना, आपको पता है कि ऑल इंडिया के लिए 15% सीट्स होती हैं। सो, ये जो 15% जो सीट्स होती है आपके इन पर्टिकुलर कोर्सेज के लिए, चाहे वो आपके गवर्नमेंट aided institute हो, चाहे वो आपके गवर्नमेंट इंस्टीट्यूट हो, उनकी जो 15% जो सीट्स होती हैं उनकी काउंसलिंग कौन करता है? आपका AACCC करता है, ठीक है। कौन करता है बच्चों उनकी काउंसलिंग? AACCC। तो फिर से बात सुन लीजिए, ऑल इंडिया कोटे की की जो सीट्स होती हैं, जो 15% की सीट्स होती हैं, उस 15% सीट्स किसके लिए? आयुष के एडमिशन के लिए, वो कौन कराएगा? आपका AACCC कराता है, ठीक है। इसी तरीके से अगर हम बात करते हैं नेशनल या Central Institutes की बात करें तो उसके अंदर 100% जो सीट्स हैं, ठीक है, उसकी काउंसलिंग भी आपका कौन कराता है? AACCC ही कराता है फॉर ऑल ओवर इंडिया के लिए, ठीक है। किन कोर्सेज के लिए? जिन कोर्सेज की हम आज जिनके बारे में बात कर रहे हैं वो क्या है? आयुष के कोर्सेज की, ठीक है। सो, इसी तरीके से अगर हम बात करते हैं थर्ड की, तो देखिए 100% जो सीट्स होती हैं आपके BAMS की under the BHU Varanasi Uttar Pradesh, वो भी कौन कंडक्ट कराता है? आपका AACCC कराता है। सो, देखिए आप, आप इनमें से किसी भी चीज़ों में अगर बेस्ड हैं, कहीं के भी बेस्ड हैं, तो आपको ये समझ में आएगा कि आपकी काउंसलिंग कराएगा कौन, है ना। ये एक सबसे मेन मोटो है इस video का। तो अगर हम बात करते हैं कि 100% सीट्स अगर आप आयुष में एडमिशन लेना चाहते हैं BHU के अंदर, तो उसकी काउंसलिंग कौन कराएगा आपकी? डेफिनेटली कौन कराएगा? AACCC कराता है, ठीक है। सो इंडिविजुअल रजिस्ट्रेशन के BHU के अंदर Varanasi के अंदर आपको कराने की जरूरत नहीं है, क्लियर। सिमिलरली अगर हम इसी तरीके से बात करते हैं जो आपका यहाँ पे है कि 50% BUMS seats of AMU, मतलब 50% जो सीट है आपकी AMU की अलीगढ़ की, ठीक है, वो उत्तर प्रदेश, वो किस, वो कौन कंडक्ट कराता है? वो भी आपका कंडक्ट कराता है AACCC कराता है, ठीक है। सो यहाँ पे भी आपको ये बात क्लियर हो जानी चाहिए कि 50% सीट आपके AMU की कौन कराता है, इसके भी जो आयुष के कोर्सेज के लिए वो कौन करा देगा बच्चों, वो आपकी AACCC ही कराएगा, क्लियर। सिमिलरली 50% आपका नेक्स्ट अगर आप देखिए तो 50% स्टूडेंट क्या है यहाँ पे आपका BAMS और BHMS seats of the इसका NEIH का शिलोंग मेघालय ये कराता है। मींस इसका भी कौन कराता है? आपका AACCC कराता है। मींस इनके भी 50% सीट का जो काउंसलिंग है वो कौन कराएगा? AACCC कराता है, ठीक है। सिमिलरली बच्चों 100% जो आपकी सीट्स होती हैं under graduate courses like BMS की बात करें, BUMS की बात करें या आयुष के जो कोर्सेज की अगर हम बात करें तो उसके 100% seats of all the deemed university कौन कंडक्ट कराता है? आपका AACCC। तो अभी आपको ये चीज़ें क्लियर हो रही होंगी कि आप जिन जगहों पे एडमिशन लेना चाह रहे हैं वहाँ पे उसको काउंसलिंग कराता कौन है, ठीक है। ये एक उसका मेन मुद्दा है आज का। सो 100% आपकी जो UG सीट्स होती हैं किसकी, आपके जो दिल्ली यूनिवर्सिटी से, दिल्ली यूनिवर्सिटी की, ठीक है, कौन से कोर्सेज के लिए, आपके किन कोर्सेज की बात चल रही है, आयुष के कोर्सेज की, तो वो भी कौन कराता है बच्चों आपका, वो भी कराता है आपका AACCC ही कराता है, ठीक है। सो सबसे इंपॉर्टेंट बात है कि हम किस कोर्सेज की बात कर रहे हैं, हम कर रहे हैं आपके BAMS कोर्सेज की बात कर रहे हैं, ठीक है। सो उसमें भी आपकी जो 100% सीट्स हैं दिल्ली के BAMS कोर्स के लिए वो कौन कंडक्ट कराता है, AACCC कराता है। बात क्लियर हो रही है? सो, ये चीज़ें क्लियर हो गई कि चाहे वो हम डीम की बात कर रहे हैं, चाहे हम BHU की बात कर रहे हैं, सो ये चीज़ें आपको क्लियर हो गई, ठीक, कि कौन कराता है AACCC के जरिए किस किस की काउंसलिंग होती है। तो अब हम बात करते हैं State Quota की। तो State Quota में क्या होता है, क्योंकि वो तो ऑल ओवर इंडिया का हो गया, ठीक है। अब हम बात करते हैं आपके स्टेट कोटे की। तो स्टेट कोटे में क्या है, जितने भी आपके गवर्नमेंट एंड गवर्नमेंट एडेड जो इंस्टीट्यूट हैं, ठीक है, आयुष के लिए जो गवर्नमेंट या फिर गवर्नमेंट एडेड जो इंस्टीट्यूट हैं उसके 85% सीट्स के एडमिशन के लिए कौन जिम्मेदार है, यस, स्टेट काउंसलिंग अथॉरिटी जिम्मेदार होती है। सो, यहाँ पे आपको, क्योंकि किसकी बात करें, 15% सीट्स नहीं है, बल्कि आपके 85% जो बची हुई सीट्स है ना, वो स्टेट कोटे में आपके गवर्नमेंट एंड गवर्नमेंट जो एडेड इंस्टीट्यूट्स होते हैं उसके 85% सीट का जो काउंसलिंग कराने वाला वो कौन है, स्टेट काउंसलिंग अथॉरिटी होती है, ठीक है, स्टेट्स में। सो 100% स्टेट, स्टेट सीट्स होती हैं आपके प्राइवेट कॉलेजेस में फॉर द आयुष एडमिशन, इसकी भी कौन कराता है, आपका स्टेट काउंसलिंग अथॉरिटी कराता है, मीन्स वो State Quota से होता है, ठीक है। लेकिन अगर हम बात करते हैं कि हर एक स्टेट का जो 85% जो सीट्स होती हैं वो गवर्नमेंट और गवर्नमेंट एडेड जो इंस्टीट्यूट हैं उनमें एडमिशन के लिए आपको क्या चाहिए होता है, हर एक स्टेट को अपना एक डोमिसाइल होता है, ठीक है। लेकिन अगर आप किसी दूसरे स्टेट के हैं, आपके पास अगर डोमिसाइल उस स्टेट का नहीं है तो आप इस जगह पे एडमिशन नहीं ले सकते। हाउएवर प्राइवेट कॉलेजेस में आप क्या कर सकते हैं, अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। लेकिन जो उनका State Quota है उसमें जो गवर्नमेंट और जो गवर्नमेंट aided institute है वहाँ पे नहीं कर सकते, वहाँ पे डोमिसाइल की जरूरत पड़ती है अपने अपने स्टेट्स की, ठीक है। लेकिन कुछ ऐसे ओपन स्टेट्स होते हैं, ठीक, उनमें किया जा सकता है। लेकिन अगर हम प्राइवेट कॉलेजेस की बात करते हैं तो प्राइवेट कॉलेजेस में भी आप कर सकते हैं। बात समझ में आ रही है? सो बच्चों ये है आपका कि आप किस जगह पे अपनी काउंसलिंग में आप बैठो, है ना। काउंसलिंग में जाने से पहले ये सारी चीज़ें आपको बहुत पता होनी चाहिए कि काउंसलिंग होने वाली है, आप कहाँ के लिए कितने एलिजिबल हैं, ये बातें आपको जानना बहुत ज़रूरी है। सो नेक्स्ट video हम आपके लिए लेके आएंगे और भी ज़्यादा डिटेल इन्फॉर्मेशन दूसरे आपके जो क्वारीज हो उनके बारे में। तब तक के लिए मिलते हैं नेक्स्ट video में, मिलते हैं, टेक केयर, बाय बाय।